नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम जैसे मजदूरों का जो जीवन है वो जीवन दोस्तों कितनी दर्दनाक होती है। मतलब हमारे लाइफ में दोस्तों खुशियाँ कब आता है कब जाता है कुछ मालूम ही नहीं होता है। क्योंकि दोस्तों हम लोग जो मेहनत मजदूरी करता है, मतलब मेहनत मजदूरी तो दोस्तों जो अपनी गांव में रहता है, हर एक लोग अगर बिहार से है, यूपी से है या फिर बंगाल से है या फिर अदर्स किसी भी स्टेट से है, जाहिर सी बात है दोस्तों हमारे लाइफ जो होता है बाहर में गुजारता है। या तो भैया काम करने के लिए हम लोग दिल्ली जाएंगे, नहीं तो गुजरात जाएंगे, नहीं तो कश्मीर, नहीं तो केरल जाएंगे, है ना। तो काम करने के लिए अगर हम लोग बाहर जाएंगे तो हमें एक चिंता रहता है यार कि उस स्टेट में जाके तीन महीना काम किया, फिर वहाँ जाके जितना कमाया दोस्तों घर में आके बीवी बच्चे या माँ बाप का पूरा दोस्तों पैसा चला जाता है यार। फिर घर में आके दस दिन एक महीना रहने के बाद फिर से हमें बाहर जाना पड़ता है। लेकिन हमारी जो एक समस्या है दोस्तों, क्योंकि बाहर जाने के लिए दोस्तों ट्रेन में सफ़र करना होता है, और अगर दोस्तों आप लोग गलती से भी केरल में जाना चाहता है, है ना, तो एक चीज़ का दोस्तों आपको एडवांस ध्यान देना होगा कि केरल जाने के लिए दोस्तों पहले ही आपको कितने दिन पहले ट्रेन का टिकट बुक करना होगा ताकि आपको एक सीट मिले। क्योंकि दोस्तों कलकत्ता से केरल तीन हज़ार सात सौ किलोमीटर दूर है, है ना, मतलब सैंतीस सौ किलोमीटर दूर है। तो उस इतनी बड़े एक जर्नी है हमारी आगे दोस्तों, तो पता है आपको तीन से चार दिन लग जाएगा दोस्तों। तो रास्ते में हमें एक अच्छा एक अगर सीट मिल जाए, है ना, अगर एसी का सीट ना भी मिले, स्लीपर का भी मिल जाए, तो एक अच्छा सीट मिले ताकि दोस्तों हमारा जो सफ़र है वो अच्छे से कटे। अगर मेरे भाई आप लोग केरला में जाना चाहता है ना, तो आपको दो चार चीज़ को ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों। केरल में जाने के लिए आपको चार महीना पहले ही दोस्तों टिकटें बुक करना पड़ेगा, नहीं तो आप आराम से दोस्तों जा नहीं सकती। क्योंकि केरल में इतना कंपटीशन है लेबर लोगों का दोस्तों, मतलब चार महीना पहले ही दोस्तों केरल का टिकट बुक हो जाता है। लेकिन जो नया लोग है, जो उसको मालूम नहीं है, उसको जाने के लिए तीन चार स्टेशन दोस्तों पलटाना पड़ता है। मतलब उसमें दोस्तों आपको यहाँ से या तो कलकत्ता में जाओ, कलकत्ता से दोस्तों विजयवाड़ा में जाओ, विजयवाड़ा से फिर चेंगनूर या केरला में जाओ। लेकिन रास्ते में हमें और भी अगर तीन दिन का हमारा रास्ता है तो मान लीजिए दोस्तों चार दिन हमारा लग जाएगा, है ना। इसलिए मेरे भाई इस चीज़ का ध्यान देना कि केरल जाने से पहले कम से कम चार महीना पहले टिकटें बुक कर लेना दोस्तों, या तो तीन महीने पहले अगर कुछ वेटिंग भी रहे, पंद्रह बीस पच्चीस तीस वेटिंग भी रहे, फिर भी आप उस टिकट को कर लेना, क्योंकि चार महीना आते आते दोस्तों वो टिकट कंफर्म में बदल जाएगा, है ना। क्योंकि मैंने खुद झेला है यार, जनरल में जाने से आदमी का हालत बहुत ख़राब हो जाता है, इतने दूर का जर्नी है। इसलिए मेरे भाई अगर आप लोग केरला में जाना चाहता है ना, तो कम से कम चार महीना पहले टिकट को दोस्तों बुक कर लेना, ताकि दोस्तों आपको कोई भी परेशानी नहीं है। और मेरे भाई अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करना, ताकि आगे जाके आपको इस तरह के वीडियो मिल सके।